हर हर महादेव दर्शकों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Roj kya karu में। दर्शकों, हाल ही की वीडियो में आपको पूजनीय पंडित जी जो ये shiv mahapuran की कथा चल रही है उसमें बहुत ही अचूक और सुंदर सा उपाय बताए हैं, जिसके घर में संपदा की कमी हो, माता लक्ष्मी की कृपा नहीं बन पा रही है, वो यदि इस उपाय को करते हैं तो मात्र पाँच सोमवार आप इस उपाय को कर लेंगे तो आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी, कभी धन वैभव की कोई कमी नहीं होगी। दर्शकों, जो भी हम आपको उपाय बताते हैं पूजनीय पंडित जी की कथा सुनकर समझकर आपको समझाने का प्रयास करती हूँ, इसलिए जो भी भाई बहन चैनल पे पहली बार आए हैं आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। दर्शकों, यह बहुत ही सुंदर और सरल सा उपाय है, घर का कोई भी व्यक्ति कर सकता है। प्रदोष काल में आपको यहाँ पे सोमवार के दिन एक घी का दीप लेना है, मात्र एक घी का दिया लीजिएगा और उस दिए को आप लेके चले जाइएगा आपके आस-पास जो भी बेलपत्री के वृक्ष हो, बेलपत्री के वृक्ष के नीचे प्रदोष काल में आप इस दिए को प्रज्वलित कर दीजिएगा, यानी कि जला दीजिएगा। और जलाने के बाद आपकी जो भी मनोकामना हो, जैसे आपके घर में पैसे आते हैं रुकते नहीं हैं, आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा नहीं बन पा रही, संपदा की कमी है, तो उसके लिए प्रार्थना करते हुए आप दीप को प्रज्वलित करें। उसके बाद वहाँ से थोड़ी सी आपको मिट्टी लेके आनी है, मात्र थोड़ी सी मिट्टी आप लेके आइएगा। अपने घर के किसी भी स्वच्छ पवित्र स्थान पे आप उस मिट्टी को रख दीजिएगा। यह उपाय आपको पाँच सोमवार करना है। पांच सोमवार के बीच में ही पूजनीय पंडित जी कहते हैं आप फर्क देखिएगा कि आपके व्यापार में वृद्धि हो रही है और आपके घर में माता लक्ष्मी की भी कृपा धीरे धीरे बनना प्रारंभ हो जाएगा। तो आप इस उपाय को जरूर करिएगा। आगे की जानकारी के लिए अभी तक आपने Roj kya karu को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि इस तरह की जो भी वीडियो हो हम सबसे पहले आपके पास पहुंचा सके। कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें।